हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में यहाँ पे कवर होने वाले लगभग तीन से पाँच इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, उसी से रिलेटेड यहाँ पे बातें होने वाली है, जो कि बहुत सारे लोगों के डाउट्स भी है। तो चलिए एक काम कर लेते हैं, फटाफट से वीडियो को यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा, किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया SMKC चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट जरूर कर लेना। तो शुरुआत यहाँ पे होने वाली है, आप लोग देख सकते हैं ADANI PORT से रिलेटेड। या दोस्तों, ADANI PORT की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो ज़बरदस्त न्यूज़ हम लोग को इससे पहले भी यहाँ पे देखने को मिली है कि ADANI PORT लगभग दस हज़ार करोड़, यस दोस्तों कितना, दस हज़ार करोड़ की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, यहाँ पे स्पेंड करने वाला है, किससे related, to develop the Dighi port. तो इससे रिलेटेड ये ज़बरदस्त न्यूज़ हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल चुकी है। उसी के साथ साथ अगर आप लोगों ने और एक लेटेस्ट न्यूज़ यहाँ पे देखी होगी ADANI PORT से रिलेटेड ही, जो एक्विजिशन हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहा था, राइट, वो, वो उससे रिलेटेड भी जो टोटल स्पेंड होने वाला था वो भी हम लोग को कंप्लीट होते हुए देखने को मिला। मतलब इसी से रिलेटेड, दिघी पोर्ट से रिलेटेड ही ये बात है, राइट। दस हज़ार करोड़ के आसपास स्पेंडिंग की भी बात हो रही थी एंड जो यहाँ पे कंप्लीटनेस एक्विजिशन से रिलेटेड भी जो बात है सेवन जीरो फाइव करोड़, वो भी हम लोग को कंप्लीट होते हुए देखने को मिला है। सो इसी के चलते ADANI PORT भी बहुत ही अच्छी तरीके से परफॉर्मेंस देते हुए देखने को मिला। सिक्स फोर्टी फाइव आज के दिन हम लोग को जाते हुए देखने को मिला है, लगभग ढाई परसेंट के ऊपर की तेज़ी देखने को मिल चुकी है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग देखा जाए तो यहाँ पे डिलीवरीज तो seventeen Feb eighteen and half percent के डिलीवरीज देखने को मिल रही है। एंड आज ही के दिन आप देख सकते हैं इसका फिफ्टी टू हाई भी है। आप सब लोग पता है ADANI के स्टॉक्स में एक अलग से स्पार्क होता है, जैसे मैंने आपको बताया कि ये ज़बरदस्त भागेंगे कभी भी, बट ये भी याद रखना है कभी भी ज़बरदस्त गिर भी सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा रिस्की स्टॉक्स रहते हैं, ये भी मैं आप लोगों को ऑलरेडी यहाँ पे बता चुका हूँ। देन अगर हम लोग बात करें ADANI की बात हो रही तो और एक STOCK है A T G L, Adani total gas limited. And इससे रिलेटेड भी मैंने वीडियो बनाया था कि यस ADANI ग्रीन जैसे ही अगर आप लोगों को चाहिए कोई तो ADANI GAS में पॉसिबिलिटी ज़्यादा है, राइट। तो आज आप लोग देख सकते हैं ये लगभग पाँच सौ रुपये के आसपास हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल चुका है। ADANI ग्रुप के शेयर्स कैसे होते हैं दोस्तों पता है, ऐसे शांत रहेंगे, शांत, कुछ नहीं कुछ नहीं, एक तीन चार पाँच साल कुछ हो गया और सडनली ऐसी ज-, बड़ी जंप, मतलब जितना आप लोगों का रिटर्न यहाँ पे बाकी था ना वो सब रिकवर एक झटके में। सो इस तरीके के ADANI के शेयर्स रहते हैं, राइट। जो बहुत बड़ा रिस्की कोई प्लेयर है ना, बहुत बड़ा रिस्की प्लेयर, अगर वो ADANI के सारे शेयर्स भी अगर थोड़े से खरीद के रखेगा तो पता नहीं उसकी कब किस्मत यहाँ पे जग सकती है। इससे रिलेटेड मैंने डिटेल में वीडियो भी बनाया था, तो आज आप लोग देख सकते हैं, कभी भी हो सकता है, कोई गारंटी ना। अभी ये तो कोइंसिडेंस है कि मैंने वीडियो बनाने के बाद ही जंप किया, ऐसी कोई बात नहीं थी, राइट। सो ADANI GAS भी अगर आप लोग देखोगे, ये देखिए सेवनटीन फेब फाइव फोर्टी टू यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अभी पता नहीं उसके बाद सोने चला जाएगा, मतलब कोई मूवमेंट नहीं, एंड देन बीच में ही सडनली एक स्पाइक आ जाएगा, ऐसे बहुत बार यहाँ पे हो चुका है। थर्टी टू परसेंट की डिलीवरीज यहाँ पे देखने को मिल रही है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें RAILTEL का IPO, यस बहुत सारे लोग यहाँ पे पूछते रहते हैं सर RAILTEL के IPO में यहाँ पे हम लोगों ने क्या करना चाहिए। सो दोस्तों मैं क्लियर साफ-साफ शब्दों में बोल चुका हूँ, IPO एक ऐसी चीज़ होती है जहाँ पे ग्रे मार्केट प्रीमियम देखना है, क्या ग्रे मार्केट प्रीमियम अच्छा चल रहा है। तो अभी आप देख सकते हैं, यस नियर बाय थर्टी परसेंट, बीच में फिफ्टी परसेंट था, ये फ्लक्चुएट होता रहता है, thirty percent, fifty percent, twenty percent, ten percent, fifteen percent. So grey market premium है ना, तो आपको लिस्टिंग गेन मिलेगा, ये सभी लोगों को मैं बता चुका हूँ। पर यहाँ पे प्रॉब्लम क्या होती है सर, अगर हम लोगों ने अप्लाई किया एंड जब ये लिस्टिंग यहाँ पे होने जाएगी तो इसके बीच के गैप में अगर मार्केट कोलैप्स हो गया तो, तो बॉस ये कोई कुछ नहीं कर सकता। ये मैं इससे पहले साफ शब्दों में बोलना चाहूँगा, ये ऐसा कोई टूल नहीं है कि आप लोग इसको जज कर पाओ। ये जैसे बोलते हैं ना कि एक लक के ऊपर भी डिपेंड करता है। और इसके पहले मैंने कितने सारे एग्जाम्पल दिए, एस बी आई कार्ड के I P O listing के मतलब इशू प्राइस के भी नीचे जाना चाहिए था। अरे वो तो लिस्टिंग गेन इतना ज़बरदस्त देना चाहिए था कि हज़ार, हज़ार का ऊपर वो जाना चाहिए था, इतना ज़बरदस्त ओपनिंग चाहिए थी, बट मार्केट गिर गया। तो जो चीज़ें हमारे कंट्रोल में नहीं है, राइट, उसके बारे में सोच के कोई फ़ायदा भी नहीं होता है, राइट। तो यही कहना चाहूँगा, RAILTEL कोई ख़राब कंपनी नहीं। चलो फॉर एग्जाम्पल अगर आप अप्लाई भी कर लेते हो एक लॉट एंड अगर चलो मार्केट कोलैप्स ही हो गया, बट अगर आप टाइम भी देते हो ना, ये आपको ज़रूर रिकवर करके देगा। आप मेरे वीडियो को देख सकते हो, RAILTEL के ऊपर मैंने वीडियो बनाया है। ऐसा STOCK नहीं कि जहाँ पे डाउट है कि कुछ अगर हम लोग अटक गए तो ये तो रेलवे से जुड़ा हुआ है, टाइम देना आना चाहिए। आर वी एन एल के साथ वही आ, I R F C के साथ भी वही होगा, मार्केट गिरेगा, ये नीचे जाएगा, लोग डर के निकल जाएंगे, दो साल के बाद वो STOCK थर्टी के आसपास, थर्टी फाइव के आसपास जाएगा, रिटर्न्स मिल जाएंगे। सो यही चीज़ है जो कि मैं आप लोगों को यहाँ पे बताने की कोशिश कर रहा हूँ। ग्रे मार्केट प्रीमियम अच्छा है ना, तो STOCK आप लोगों को वो रिटर्न दे ही देगा। Then दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें PI INDUSTRIES, यस बहुत सारे लोग यहाँ पे पूछ रहे हैं सर PI INDUSTRIES की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे हम लोगों को डिलीवरी ज़बरदस्त देखने को मिल रही है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं केमिकल सेक्टर से जुड़ा हुआ STOCK है, सेवनटीन फेब आज के दिन की अगर हम लोग बात करें 83% से ज़्यादा की डिलीवरीज देखने को मिल रही है, तो कुछ यहाँ पे चीज़ें हो सकती है क्या? सो दोस्तों ऐसे हर वक्त नहीं होती है, जैसे कि एस्ट्रल पॉली में मैंने बताई, तो ये आप लोगों ने चेक करना चाहिए क्या कंपनी की कोई बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग है, कोई मीटिंग है क्या, वो चेक करना चाहिए। कंपनी के क्या रिजल्ट ऑलरेडी आ चुके हैं, मैक्सिमम कंपनी के आ चुके हैं, बट ये भी आप लोगों ने चेक करना चाहिए। अगर कोई मीटिंग वीटिंग नहीं है तो चांसेस थोड़े कम है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे डेटा भी देख लेते हैं, PI INDUSTRIES की बात करें तो यहाँ पे डिलीवरीज का डेटा अगर हम लोग देखते हैं तो एक बात तो पक्की है कि इसके पहले भी हम लोगों ने देखा था, ये देखिए seventy seven, fifty five, fifty percent, right, fifty percent, ये बात ज़रूर है। बट अगर हम लोग पिछले, अगर हम लोग बात करें तीन ट्रेडिंग डेज की, तो यहाँ पे डिलीवरी ज़बरदस्त हो रही है, seventy one, seventy two, eighty three percent. So ये हम लोग को कुछ हिंट्स देती है। अभी प्रॉब्लम क्या हो गया, लोग सडनली इसको कंपेयर कर रहे हैं एस्ट्रल पॉली। सर आपने बताया था एस्ट्रल पॉली में उसके बाद ज़बरदस्त जंप आई थी, गारंटी नहीं कि इधर भी ऐसा ही हो, बट एक बात ज़रूर है कि PI INDUSTRY अगर आप लोग इस चक्कर में खरीद रहे हो एंड अगर वो नीचे भी गया तो आपको डरने की जरूरत नहीं, क्योंकि PI INDUSTRY fantastic stock है लॉन्ग टर्म के लिए, हमेशा याद रखना। मैं इससे पहले बता चुका हूँ, बहुत ही शानदार STOCK है, आपने डरना ही नहीं चाहिए, राइट। सो दोनों साइड अगर मैं हमेशा बोलता हूँ, कभी आपको पोजिशनली भी प्ले करना होता है ना अगर, तो दोनों साइड आप लोगों की होनी चाहिए। बढ़ गया तो आप लोगों का है, गिर गया तो भी आप होल्ड करोगे तो आप लोगों को नुकसान नहीं होगा। ऐसे STOCK में जाने का ये सबसे बेस्ट तरीका होता है, क्योंकि वो कभी ना कभी टाइम के बाद आपको अपने कॉस्ट के उसके ऊपर भी जाते हुए देखने को मिलता है। जैसे मैंने आपको टाटा कंज्यूमर में भी बताया, वो गिर भी गया, चलो नहीं होता है निफ्टी फिफ्टी में, गिर जाएगा, फिर क्या बर्बाद हो गया? बिल्कुल भी नहीं, वो आने वाले कुछ टाइम के बाद वापस रिकवर कर देगा एंड आपको रिटर्न्स भी दे देगा। सो ये चीज़ें अगर आप चाहो तो कर सकते हो, बट इसके लिए थोड़ा जिगर चाहिए, हिम्मत चाहिए, राइट। हम लोग क्या करते हैं, एंटर तो कर लेते हैं बट एक्सपेक्टेशन बहुत जल्दी ड्रॉ कर लेते हैं। एस्ट्रल पॉली में हुआ ना, चलो इसमें भी होना ही चाहिए, क्या पता हो भी सकता है, बट अगर नहीं भी हुआ तो आपके पास अच्छा ही STOCK जाएगा। ये भी बात मैं आपको जरूर कहूँगा, क्योंकि PI INDUSTRY बहुत ही फैंटेस्टिक STOCK है, one of my favourite stock, आप ऐसे भी चाहो तो बोल सकते हैं। अभी मेरा फेवरेट है तो क्या इंटर करे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं कह रहा हूँ, मैं सिर्फ बता रहा हूँ कि कंपनी क्वालिटी है, ये बात आप लोगों को यहाँ पे पता है। Then अगर हम लोग यहाँ पे बात करें नेक्स्ट, तो INFO EDGE, yes INFO EDGE में हम लोग को गिरावटें लगातार देखने को मिल रही है। आज के दिन की बात करें तो आज भी लगभग साढ़े तीन परसेंट डाउन था। यहाँ पे डिलीवरीज देख लेते हैं थर्टी परसेंट के आसपास यहाँ पे हम लोगों को डिलीवरीज देखने को मिल रही है। सो INFO EDGE में एग्जैक्टली चल क्या रहा है दोस्तों, क्योंकि अगर हम लोग यहाँ पे देखें सी एल एस ए ने जो इसका टारगेट है वो तो ज़बरदस्त ही बढ़ा दिया है, बहुत ही ज़बरदस्त, बट उसके बावजूद भी STOCK यहाँ पे गिर रहा है। सो दोस्तों इसका एक ही आंसर फिलहाल सामने आ रहा है कि क्लैरिटी नहीं है, lack of clarity on deals, and उसी के साथ साथ जो जोमेटो है उसका जो आईपीओ है वो भी प्रॉपरली इन्फॉर्मेशन यहाँ पे उस कब आएगा उससे रिलेटेड भी क्वेश्चन मार्क। दोस्तों मैंने इससे पहले भी आपको सिखाया है, क्या सिखाया है, जब भी लैक ऑफ क्लैरिटी, अनसर्टेनिटी, ये जैसे ही शब्द आ जाते हैं ना उस STOCK में गिरावट आ जाती है। क्या इसका अर्थ ये है कि STOCK खत्म हो गया? बिल्कुल भी नहीं। वो अनसर्टेनिटी अगर आ गई ना तो फिर मार्केट वहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग होगी। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि जो जिनके पास बड़ा पैसा होता है ना वो किसी चीज़ को पकड़ के उस STOCK में पैसा लगाते हैं। जैसे कि हम लोगों ने देखा आरकॉन इंटरनेशनल, आरकॉन इंटरनेशनल में पैसा आया था, क्यों? क्योंकि बोनस होगा करके, नहीं हुआ, STOCK दस परसेंट गिरा, क्या वो खत्म हुआ? नहीं, वो जाएगा वापस, कम बैक करेगा। सो यही चीज़ें होती है। ये जो बड़े प्लेयर्स होते हैं ना उनको पता होता है कि ये चीज़ें होगी, बट जैसे उससे रिलेटेड सवाल पूछे जाते हैं एंड मैनेजमेंट से क्लैरिटी नहीं मिलती है डील से रिलेटेड, जोमेटो का आईपीओ आएगा उससे रिलेटेड, तो उससे रिलेटेड जितने भी लोगों ने पैसा लगाया था उन्होंने क्या कर लिया, चलो पैसा निकालो, जब ये आगे बोलेंगे तब हम लोग देखेंगे। तो ये चीज़ें हम लोग को INFO EDGE में होते हुए देखने को मिल रही है एंड ये इससे पहले भी हो चुकी है। क्यों रिलायंस इंडस्ट्री आगे नहीं बढ़ रहा है? क्लैरिटी ही नहीं है, डील होगी नहीं होगी, सऊदी अरब की भी डील अटकी पड़ी है, कोर्ट का फैसला आएगा नहीं आएगा, राइट, वो अटका पड़ा हुआ है, आप देख सकते हो। तो इसका अर्थ ये नहीं कि वो भी खराब हो गया। तो ये चीज़ें हमेशा याद रखना, लैक ऑफ क्लैरिटी, समझ में नहीं आ रहा है, अनसर्टेनिटी, जैसे ये वर्ड्स चिपक जाएंगे किसी STOCK में तो वो STOCK में प्रॉफिट बुकिंग, गिरावटें आ जाती है, क्योंकि जो लोगों ने एंट्री किया होगी टेम्पररी बेसिस के ऊपर वो निकलना शुरू हो जाते हैं। इससे ये अर्थ नहीं है कि STOCK खराब हो गया, STOCK लंबी अवधि के लिए ज़बरदस्त STOCK है। एंड अगर मैं एक छोटी सी बात बोल दूँ, मुझे ऐसा लगता है ये किधर भी लिखा हुआ नहीं, शायद से पॉलिसी बाजार डॉट कॉम का आईपीओ आ सकता है, ऐसा मुझे लगता है। एंड इसमें INFO EDGE का भी हिस्सा है तो वो भी शायद से बेच सकते हैं। अभी किधर भी ये ऑफिशियली लिखा हुआ नहीं है, बट थोड़ा सा मैंने स्टडी किया, ऐसा मुझे लगता है कि पॉलिसी बाजार आने वाले समय में आईपीओ का ऐलान कर सकते हैं एंड बड़ा आईपीओ हो सकता है वो, समवेयर अराउंड 2000 करोड़ नियर बाय, दो हज़ार तीन हज़ार करोड़ का भी हो सकता है, बहुत बड़ा। एंड उसमें INFO EDGE शायद से हिस्सा भी बेच सकती है, ऐसा कुछ हो सकता है, ऐसा मुझे लगता है। ये किधर भी ऑफिशियली नहीं है, क्लियर कट यहाँ पे लिख के बोलना चाहूँगा, ये सिर्फ मैंने अपने पॉइंट ऑफ व्यू से ये बात आपको बोल दी है। सो I hope, आशा करता हूँ दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ थे वो मैंने यहाँ पे कवर कर लिए हैं, जो भी चीज़ें थी क्लैरिटी आप लोगों को यहाँ पे मिल चुकी है। सो वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।